अगर तुम पास में रखी हुई ऑब्जेक्ट्स जैसे कि ये बैटमैन इस पे फोकस करो तो तुम्हें दूर रखी हुई ऑब्जेक्ट्स जैसे कि ये पेड़, ये धुंधली नजर आने वाली है। अब अगर तुम इस पेड़ पे फोकस करो तो तुम्हें ये बैटमैन जो कि पास में रखा हुआ है ये धुंधला नजर आने वाला है। तो ऐसा कैसे कर पाती है हमारी आंखें? आओ इसी के बारे में बात करते हैं। वैसे अगर मैं तुम्हें शॉर्ट में बताऊं ना तो हमारी आंखों के अंदर जो लेंस होता है, आई लेंस, ये अपनी फोकल लेंथ को चेंज कर सकता है और अलग-अलग डिस्टेंस पर रखे हुए ऑब्जेक्ट्स को फोकस कर सकता है। अब आप इसके बारे में डिटेल में पढ़ते हैं। अब इसे समझने के लिए मैंने Human eye का एक सिंपल सा डायग्राम बना रखा है। देखो, वैसे तो Human eye एक बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड चीज़ होती है, उसमें बहुत सारे पार्ट्स होते हैं, लेकिन अभी मैं कुछ-कुछ चीज़ों को ही दिखा रहा हूँ जिसकी हमें ज़रूरत है इस कॉन्सेप्ट को समझने के लिए। जैसे कि ये हो गई एक कॉन्वेक्स लेंस, अब ये इंसिडेंट रेस को कन्वर्ज करने वाली है, और ये हो गई रेटिना। रेटिना एक स्क्रीन होती है, एक पर्दा, जिसपे कि रेस अगर इंसिडेंट हो और शार्प इमेज बने तो हमें बाहर की ऑब्जेक्ट्स क्लियरली दिखने वाली है। जैसे कि अगर तुम एक मूवी थिएटर में बैठो ना, तो सामने तुम्हारे होता है पर्दा और पीछे होता है प्रोजेक्टर, जिससे कि light रेस निकलती हैं और पर्दे पे इमेज बन जाती है। अब अगर शार्प इमेज बने तो तुम्हें क्लियरली दिखने वाला है कि क्या मूवी चल रही है। ठीक वैसा ही कुछ यहाँ पे हो रहा है। अगर इंसिडेंट रेस कंप्लीटली कन्वर्ज कर जाए, इंटरसेक्ट कर जाए यहाँ पे, तो एक क्लियर इमेज बनने वाली है बाहर के ऑब्जेक्ट्स की। अब आप सबसे पहले हम ट्री पे फोकस करते हैं। तो सबसे पहले मैं बना दूंगा अपनी आई लेंस की प्रिंसिपल एक्सिस, और इस पे मेरी ट्री कुछ बहुत ही दूर पे खड़ी है। देखो यहाँ पे मैंने दो लाइन इसलिए बनाया है दिखाने के लिए कि मेरी ट्री ये आई से बहुत ही दूर पे खड़ी है। अब देखो मेरी आंखें इस ट्री को क्लियरली देख पा रही हैं, यानी कि इस ट्री की एक क्लियर इमेज, एक फोकस्ड इमेज बननी चाहिए मेरी रेटिना के ऊपर। अब आप क्या करते हैं कि ray diagrams का इस्तेमाल करके इस ऑब्जेक्ट की इमेज बनाते हैं इस लेंस के थ्रू। अब देखो अगर इमेज बनाना है तो सबसे पहले मैं ऑब्जेक्ट पे कोई एक पॉइंट लेने वाला हूं और उस पॉइंट से मैं कुछ दो रेस को ऐसे चूज करूंगा जिनके पाथ को मैं ड्रॉ कर सकूं क्लियरली, ईजिली। अब देखो अगर ऑब्जेक्ट कहीं दूर पे रखा हो, इन्फिनिटी पे, तो मुझे पता है कि उनसे जो इंसिडेंट रेस निकलेंगी ना, जो कि मेरे आंख पे इंसिडेंट होने वाली हैं, वो रेस ऑलमोस्ट पैरेलल होने वाली हैं, ऑलमोस्ट पैरेलल, उनके बीच में एंगल बहुत ही कम होने वाला है। तो यानी कि अगर मैं इस ट्री पे कोई से भी पॉइंट लूं और उसे दो रेस को निकालूं तो वो मेरे आंखों पे पैरेलली इंसिडेंट होने वाली हैं। अब यहाँ इस केस में मान लेते हैं कि वो प्रिंसिपल एक्सिस के भी पैरेलल होने वाली हैं, ताकि हमें समझने में थोड़ी आसानी हो जाए। तो यानी कि मैं कुछ ऐसी रेस को लेने वाला हूँ। ये दोनों ही रेस ये किसी एक पॉइंट से आ रही हैं, इस ट्री के किसी एक पॉइंट से इंसिडेंट हो रही है हमारी आई पे, और ये इसलिए ऑलमोस्ट पैरेलल हैं क्योंकि ये ट्री बहुत ही दूर पे रखा हुआ है। अब देखो ये वाली रे ये पास कर रही है हमारी लेंस के ऑप्टिकल सेंटर से, तो यानी कि बिल्कुल ही अनडेविएटेड पास करने वाली है, इसके पाथ में कोई भी चेंज नहीं आने वाला है, और ये हमारे रेटिना को जाके यहाँ पे इंसिडेंट करने वाली, यहाँ पे टकराने वाली है। अब क्योंकि हम इस ऑब्जेक्ट को क्लियरली देख पा रहे हैं, इसका मतलब कि इसकी शार्प इमेज बन रही होगी हमारे रेटिना पे। इसका मतलब कि इस ऑब्जेक्ट के किसी भी पॉइंट से जो इंसिडेंट रेस होगी ना, वो रिफ्रैक्ट करने के बाद एक ही पॉइंट पे मिलनी चाहिए हमारे रेटिना पे। तो ये वाली रे ये मिल रही है रेटिना से यहाँ पे, तो यानी कि ये सेकंड वाली रे ये कॉन्वेक्स लेंस से रिफ्रैक्ट करने के बाद ये भी यहीं पे मिलनी चाहिए।
यानी कि ये कुछ ऐसे बेंड कर जाएगी रिफ्रैक्ट करने के बाद, और ये दोनों यहाँ इस पॉइंट पे रेटिना के ऊपर कन्वर्ज करने वाले हैं और फिर हमारी इस पॉइंट की एक शार्प इमेज बन जाने वाली हमारे रेटिना के ऊपर। अब देखो, ये इंसिडेंट रे ये तो प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल जा रही थी और हमें ये पता है कि प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल जाने वाली रे कॉन्वेक्स लेंस से रिफ्रैक्ट करने के बाद फोकस के थ्रू ही जाती है, प्रिंसिपल फोकस के थ्रू। यानी कि मुझे ये पता चल गया कि ये वाली पॉइंट ये होने वाली है principal focus of our eye lens, जब हमारी आई लेंस किसी दूर के ऑब्जेक्ट पे फोकस कर रही हो। और ये वाली दूरी ऑप्टिकल सेंटर से इस पॉइंट तक की दूरी, इसे हम कहते हैं फोकल लेंथ। अब आओ इसी केस में हम बात करते हैं कि जब हम किसी दूर की ऑब्जेक्ट पे फोकस कर रहे हो तो पास की ऑब्जेक्ट्स जैसे कि बैटमैन ये धुंधली क्यों दिखाई दे रही थी। तो यहाँ पे है मेरा बैटमैन और ये कुछ पास में है मेरे आँख के, इन कंपैरिजन टू ये ट्री ये बहुत ही पास में है। अब देखो, अभी भी हम इस ट्री पे फोकस कर रहे हैं तो यानी कि हमारी ये हो गई प्रिंसिपल फोकस। अब मैं इस बैटमैन की इमेज बनाने वाला हूँ इस कॉन्वेक्स लेंस के थ्रू, तो यानी कि मैं सेम चीजें करने वाला हूँ। एक पॉइंट लेंगे बैटमैन पे और उसे दो ऐसी light रेस को निकालेंगे जिनके पाथ को हम बना सकें ईजिली। तो एक रे तो होगी ये वाली जो कि जाएगी ऑप्टिकल सेंटर के थ्रू अनडेविएटेड और यहाँ पे रेटिना के थ्रू इंटरसेक्ट करेगी, और दूसरी light रे ये जा रही है पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस। अब मुझे पता है कि जो light rays parallel to principal axis जाएं वो रिफ्रैक्शन के बाद प्रिंसिपल फोकस के थ्रू पास करती हैं। अब क्योंकि अभी भी हम इस ट्री पे फोकस कर रहे हैं तो यानी कि प्रिंसिपल फोकस ये वाली पॉइंट होने वाली है, तो यानी कि रिफ्रैक्शन के बाद ये light रे ये कुछ ऐसे निकल जाने वाली है। अब अगर तुम ध्यान दो तो तुम्हें दिखेगा कि ये दोनों इंसिडेंट रेस ये रिफ्रैक्शन के बाद रेटिना के ऊपर इंटरसेक्ट नहीं कर रहे हैं, ये रेटिना के कहीं पीछे इंटरसेक्ट कर रहे हैं, यानी कि हमें एक शार्प इमेज नहीं बनने वाली है इस पॉइंट ऑब्जेक्ट की इस रेटिना पे। तो यानी कि हमें ये बैटमैन ये थोड़ा धुंधला नजर आने वाला है। और ऐसा ही तो हो रहा था स्टार्टिंग के वीडियो में, जब हम फोकस कर रहे थे ट्री पे तो हमें बैटमैन की इमेज ये थोड़ी धुंधली नजर आ रही थी। तो ये तो होगी तब की बात जब हम फोकस कर रहे हो at objects kept at large distances, तो हमें पास की ऑब्जेक्ट्स ये थोड़ी धुंधली नजर आती है। अब आप बात करते हैं कि क्या होगा जब हम ऐसे ऑब्जेक्ट पे फोकस करें जो कि पास में रखी हो, जैसे कि ये बैटमैन, तो हमें पीछे की ऑब्जेक्ट्स ये धुंधली नजर क्यों आती है। तो अब इस बार हम फोकस कर रहे हैं बैटमैन पे। अब इसके ray diagrams बनाते हैं। तो ये वाली रे जो कि ऑप्टिकल सेंटर से पास कर रही हो, ये तो अभी भी ऐसे ही पास करने वाली है, ये बिल्कुल ही अनडेविएटेड जाएगी और ये रेटिना पे यहाँ पे इंसिडेंट होने वाली है। अब देखो, इस बार क्योंकि हम बैटमैन पे फोकस कर रहे हैं तो यानी कि बैटमैन की शार्प इमेज बन रही होगी हमारी रेटिना के ऊपर और सारी रेस ये इंटरसेक्ट कर रहे होंगे रेटिना के ऊपर ही। तो यानी कि ये जो दूसरी वाली रे है ना, ये रिफ्रैक्शन के बाद ये कुछ इतना बेंड कर जाएगी कि ये अब यहाँ इस पॉइंट पे ही इंटरसेक्ट करने वाली है। तो अब इसे बेंड कर देते हैं हम। तो ये light रे ये रिफ्रैक्ट करने के बाद कुछ ऐसे बेंड करेगी और फिर ये दोनों light रेस यहीं पे इंटरसेक्ट करने वाले हैं रेटिना के ऊपर। तो यानी कि हमारी पॉइंट ऑब्जेक्ट की एक शार्प इमेज बनने वाली है रेटिना के ऊपर और इसलिए इस बार हम बैटमैन को क्लियरली देख पाएंगे।
अब देखो, मुझे एक बात ये पता है कि जो incident light rays principal axis के पैरेलल जाए ना, वो रिफ्रैक्ट करने के बाद प्रिंसिपल एक्सिस को प्रिंसिपल फोकस पे इंटरसेक्ट करती हैं। यानी कि ये वाला जो पॉइंट है, ये हो जाना चाहिए इस बार प्रिंसिपल फोकस। आओ उसे लिख लेते हैं। इस केस में जबकि हम पास वाले ऑब्जेक्ट पे फोकस करें तो ये वाली पॉइंट ये हो जाएगी प्रिंसिपल फोकस। तो यानी कि हमारा प्रिंसिपल फोकस ये थोड़ा पास आ चुका है आई लेंस के, और फोकल लेंथ इस केस में थोड़ी सी शॉर्ट हो चुकी है। अब देखो, जब हम बैटमैन पे फोकस कर रहे थे तो हमें पीछे रखी हुई ये पेड़ ये थोड़ी धुंधली नजर आ रही थी। अब देखते हैं कि इसके साथ क्या हो रहा है। तो ये हो गई रेस जो कि ट्री से आ रही थी, ट्री के किसी पॉइंट से आ रही थी। तो देखो, एक रे जो कि ऑप्टिकल सेंटर से पास कर रही थी वो तो अभी भी अनडेविएटेड पास करने वाली है, इसकी पाथ में तो कोई चेंज नहीं आने वाला है। लेकिन ये सेकेंड वाली रे जो कि पैरेलल जा रही थी प्रिंसिपल एक्सिस के, ये मुझे पता है कि ये अब रिफ्रैक्ट करने के बाद प्रिंसिपल फोकस से पास करने वाली है। और क्योंकि हम बैटमैन पे फोकस कर रहे हैं तो इसलिए हमारी प्रिंसिपल फोकस ये अब यहाँ पे आ चुकी है। तो यानी कि ये रे अब इस पॉइंट से पास करने वाली है, कुछ ऐसे। अब देखो, इन दोनों ही इंसिडेंट रे का इंटरसेक्शन ये यहाँ पे कहीं हो रहा है, रेटिना के पहले ही। इसका मतलब कि मुझे इस बार एक शार्प इमेज नहीं मिलने वाली है रेटिना के ऊपर, मुझे एक धुंधली इमेज मिलने वाली है इस ट्री की। और इसलिए जब हम पास रखी हुई ऑब्जेक्ट पे फोकस कर रहे हों तो हमें पीछे रखी हुई ऑब्जेक्ट्स ये थोड़ी धुंधली नजर आती है। और ऐसा ही हमें देखने को मिल रहा था स्टार्टिंग के एग्जाम्पल में, जब हम बैटमैन पे फोकस कर रहे थे तो ट्री धुंधली नजर आ रही थी। अब देखो, ये तो केस हो गया तब का जब हम फोकस कर रहे हो पास रखी हुई ऑब्जेक्ट्स पे, फोकसिंग एट शॉर्ट डिस्टेंस। तो अभी तक हमने इंपॉर्टेंट चीजें ये देखी कि जब हमारी आँखें किसी पास में रखी हुई ऑब्जेक्ट पे फोकस कर रही हों तो हमारी आई लेंस की फोकल लेंथ ये शॉर्ट होती है, और जब हमारी आँखें किसी दूर रखी हुई ऑब्जेक्ट पे फोकस कर रही हों तो हमारी आई लेंस की फोकल लेंथ ये लॉन्ग होती है। इसका मतलब ये हुआ कि हमारी आँखें अपनी फोकल लेंथ को चेंज कर सकती हैं डिपेंडिंग ऑन वो किस चीज़ पे फोकस कर रही हों, और जब वो एक चीज़ पे फोकस करती हैं तो दूसरी चीज़ हमें धुंधली नजर आती है। तो यानी कि हमारी आँखों के पास एक स्पेशल पावर है जिसकी मदद से ये अपनी आई लेंस की फोकल लेंथ इसे बदल सकती हैं ताकि अलग-अलग डिस्टेंसेस पे रखे हुए ऑब्जेक्ट को फोकस कर पाए। अब देखो, इसी पावर को हम एक नया नाम देते हैं, इसे हम कहते हैं पावर ऑफ accommodation. अब तुम ये सोच रहे होगे कि ऐसा कैसे पॉसिबल है राम, जहाँ तक मैंने पढ़ा है एक पर्टिकुलर लेंस की फोकल लेंथ ये तो फिक्स ही रहती है, तो हमारी आई लेंस की फोकल लेंथ ये बदल कैसे रही है? तो अब इसके बारे में डिटेल में बात करते हैं। देखो, जब हम पास रखी हुई ऑब्जेक्ट पे फोकस कर रहे थे तो हमारी फोकल लेंथ ये शॉर्ट आ गई थी, ये फोकस थोड़ी पास आ गई थी, और ऐसा इसलिए क्योंकि हमें इंसिडेंट रे को अब ज्यादा मोड़ने की जरूरत थी ताकि इंटरसेक्शन रेटिना पे हो और इमेज रेटिना पे ही बने।
तो हमें यह सोचना चाहिए कि ये बेंडिंग किस चीज़ पे डिपेंड करती है, कैसे लेंस का हम इस्तेमाल करें ताकि इंसिडेंट रेस ज़्यादा बेंड हो। तो असल में बेंडिंग डिपेंड करती है कर्वेचर ऑफ द लेंस पे। अगर तुम ज़्यादा कर्व्ड लेंस का इस्तेमाल करोगे ना तो वो इंसिडेंट रेस को ज़्यादा बेंड करने वाली है। देखो, अगर तुम एक फ्लैट लेंस का इस्तेमाल करो, जैसे कि मान लो कि रेक्टेंगुलर ग्लास स्लैब, तो उस केस में light रेस ये तो बिल्कुल भी बेंड नहीं करने वाली है, ये तो पैरेलल ही चली जाएगी अपने पाथ के। तो वैसे ही अगर तुम कर्वेचर को बढ़ाते रहो और कर्व करते जाओ तो ये ज़्यादा बेंड करने वाली है इंसिडेंट light रेस को, और तुम्हारा फोकस ही और पास आता चला जाएगा। तो यानी कि इस केस में जब हम किसी पास में रखी हुई ऑब्जेक्ट पे फोकस कर रहे हैं तो इस केस में हमारी लेंस ये थोड़ी ज़्यादा कर्व्ड है, कुछ ऐसे। ये देखो, ये ज़्यादा कर्व्ड है और इसलिए ये light रे को ज़्यादा बेंड कर पा रही है। अब तुम ये सोच रहे होगे कि ऐसा कैसे पॉसिबल है यार, एक लेंस ये तो एक फिक्स शेप की होती है ना, इसके शेप को मैं कैसे बदल सकता हूँ? तो देखो, हमारी आंखों के अंदर जो लेंस होता है ना, ये ग्लास का बना हुआ नहीं है, ये बना हुआ है एक जेली लाइक मटेरियल से, एक फ्लूइड से बना हुआ है। तो इसलिए तुम इसे पिचका सकते हो और इसके शेप को थोड़ा चेंज कर सकते हो, या फिर तुम इसे खींच सकते हो, इलोंगेट कर सकते हो और इसके शेप को थोड़ा और पतला कर सकते हो, कर्वेचर को और थोड़ा कम कर सकते हो। तो यहाँ इस केस में हमने इस लेंस को ये थोड़ा पिचका दिया है ताकि इसका कर्वेचर ज़्यादा हो गया है और ये ज़्यादा बेंड कर रहा है light रेस को। और इस केस में हमने इसे पतला कर दिया है, इसके कर्वेचर को थोड़ा कम कर दिया है ताकि ये कम बेंड कर पाए light रेस को। अब देखो, ऐसा कर पाने के लिए हमारी आंखों में होते हैं स्पेशल मसल्स, इन्हें हम कहते हैं सीलियरी मसल्स, जो कि हमारे लेंस को होल्ड करके रखती हैं और इन्हीं की मदद से लेंस की कर्वेचर बदल सकती है। देखो, जब हमें किसी पास के ऑब्जेक्ट पे फोकस करना हो तो सीलियरी मसल ये हमारे लेंस को पिचका देती है और इसकी कर्वेचर को मोटा कर देती है, बड़ा कर देती है, ताकि इंसिडेंट रेस ये ज़्यादा बेंड करें और फोकस पास में आ जाए। अब ऐसा ये कैसे कर पाती हैं, इसके बारे में तुम डिटेल में समझ सकते हो biology की वीडियो से। अब आओ कुछ और छोटी-छोटी इंपॉर्टेंट बातें कर लेते हैं। अगर ये बैटमैन ये मेरी आंखों के थोड़ा और पास आ जाए, कुछ इतना पास, और मैं इसे अभी भी क्लियरली देख पा रहा हूं, तो अब एक बार इसका ray diagrams बना लेते हैं। अब क्योंकि मैं बैटमैन को क्लियरली देख पा रहा हूं, इसका मतलब कि बैटमैन की एक शार्प इमेज बन रही होगी मेरी रेटिना के ऊपर, यानी कि इंटरसेक्शन मेरे रेटिना के ऊपर ही हो रहा होगा। अब देखो, इसके लिए फोकस को थोड़ा और पास आना पड़ेगा, और ऐसा इसलिए क्योंकि जैसे जैसे ऑब्जेक्ट पास आती जाएगी वैसे वैसे light रेस को हमें और बेंड करना पड़ेगा ताकि इंटरसेक्शन रेटिना के ऊपर ही हो जाए। अब देखो, जैसे जैसे ऑब्जेक्ट पास आ रही है वैसे वैसे हमारी फोकस ये भी पास आती जा रही है। जैसे जैसे ऑब्जेक्ट डिस्टेंस ये शॉर्ट हो रही है वैसे वैसे हमारी फोकल लेंथ ये भी शॉर्ट होती चली जा रही है। अब देखो, अगर फोकल लेंथ कम हो रहा है इसका मतलब कि हमारी ये लेंस ये पिचकती चली जा रही है, तभी तो फोकल लेंथ कम होता है ना। तो हमारी आई लेंस ये थोड़ी पिचक चुकी होगी कुछ ऐसे, और इसलिए फोकल लेंथ कम हो गया होगा। लेकिन देखो, ये आई लेंस के पिचकने की भी एक लिमिट होती है, उससे ज़्यादा ये पिचक नहीं सकती है। इसका मतलब कि इसके करस्पॉन्डिंग एक फोकल लेंथ की भी लिमिट होने वाली है। अब जितना ज़्यादा यहाँ पे लेंस पिचकेगी उतना ही तो कम होने वाला है हमारा फोकल लेंथ।
अब अगर एक लिमिट है जिसके बियॉन्ड ये लेंस पिचक नहीं सकती है तो एक लिमिट होगी जिसके बियॉन्ड हमारा फोकल लेंथ ये कम नहीं हो सकता है। अब मान लो कि हमारी लेंस ये अभी अपने लिमिट को पहुँच चुकी है, इससे ज़्यादा हमारी लेंस ये पिचक नहीं सकती है, यानी कि ये होने वाला है हमारा मिनिमम फोकल लेंथ, इससे ज़्यादा कम फोकल लेंथ नहीं हो सकती है। अब इसका मतलब ये हुआ कि अगर मैं ऑब्जेक्ट को थोड़ा और पास ले आऊँ तो क्या होने वाला है कि इसे चाहिए होगा कि लाइट रेस थोड़ा और बेंड करें ताकि इंटरसेक्शन रेटिना के ऊपर हो। लेकिन अब क्योंकि ये मिनिमम फोकल लेंथ है, इससे ज़्यादा कम नहीं हो सकती है फोकल लेंथ, तो यानी कि लाइट रेस अब बेंड नहीं होने वाली है और यानी कि लाइट रेस अब इंटरसेक्ट नहीं करेंगी रेटिना के ऊपर और हमें क्लियर इमेज नहीं मिलने वाली है। यानी कि ये वाली जो पोजीशन है ना, ये मिनिमम पोजीशन होने वाली है जिसपे कि हमें एक क्लियर इमेज मिले। अब इसलिए इस पोजीशन का हम एक नया नाम देते हैं, इसे हम कहते हैं नियर पॉइंट। अब उसे लिख लेते हैं नियर पॉइंट और इसे हम डिनोट करते हैं कैपिटल लेटर डी के साथ। देखो ये मिनिमम डिस्टेंस है जहाँ पे तुम अगर एक ऑब्जेक्ट को रखो तो उसकी एक क्लियर इमेज बनने वाली है, उसे हम क्लियरली देख पाने वाले हैं। अब अगर बैटमैन इस पॉइंट से और पास आ जाए तो तुम्हें दिख रहा होगा कि यहाँ पे इंटरसेक्शन ये रेटिना के ऊपर नहीं हो रहा है, यानी कि हमें एक शार्प इमेज नहीं मिलने वाली है, यानी कि हमें बैटमैन ये धुंधला दिखाई देने वाला है। और देखो ऐसा इसलिए हो पा रहा है क्योंकि हमारी लेंस अब इससे ज़्यादा और पिचक नहीं सकती है, यानी कि हमारी फोकस ये और ज़्यादा पास नहीं आ सकती है और इसलिए लाइट रेस ये ज़्यादा बेंड नहीं करने वाली है और इंटरसेक्शन कहीं और होने वाला है रेटिना के बजाय, और इसलिए हमें एक धुंधली इमेज मिलने वाली है। अब देखो जनरली क्या होता है कि ऑन एन एवरेज इंसानों का नियर पॉइंट ये आँख से कुछ 25 सेंटीमीटर की दूरी पे होता है, 25 सेंटीमीटर की दूरी पे। अब हाँ, अलग-अलग इंसानों का अलग-अलग नियर पॉइंट हो सकता है अलग-अलग डिस्टेंस पे, और इनफैक्ट ये एज के साथ भी वेरी करता है, लेकिन तुम अपना नियर पॉइंट ये खुद से कैलकुलेट कर सकते हो। तुम एक उंगली लेना और उसे आँख के बहुत ही करीब रख देना, तो तुम्हें वो बहुत ही धुंधली दिखने वाली है। अब धीरे-धीरे जैसे-जैसे तुम उंगली को दूर लेते जाओगे ना, तो एक पॉइंट पे उंगली क्लियरली दिखना चालू कर जाएगी और तुम फिर मेजर कर लेना कि क्या डिस्टेंस है उंगली और तुम्हारी आँख के बीच में। ये हो जाने वाली है तुम्हारी खुद की नियर पॉइंट। अब तुम ये सोच रहे होगे कि अगर एक नियर पॉइंट है तो वैसे ही एक फार पॉइंट भी होने चाहिए, यानी कि फारदेस्ट पॉइंट जहाँ पे अगर मैं एक ऑब्जेक्ट को रखूँ तो वो मुझे क्लियरली दिखे और उसके बाद ऑब्जेक्ट धुंधली हो जाने वाली है। लेकिन देखो सरप्राइजिंगली यहाँ पे हमारे पास कोई भी फार पॉइंट नहीं होती है। तुम ऑब्जेक्ट को कहीं भी रख दो, कितनी भी दूर रख दो, तुम्हें वो क्लियरली दिखने वाली है। जैसे कि तुम अगर स्टार्स को भी ले लो ना, स्टार्स तो बहुत ही बहुत ज़्यादा दूर हैं, इन्फिनाइट डिस्टेंस पे हैं, तो उनकी भी एक क्लियर इमेज हमारे रेटिना पे बन जाती है और इससे उन्हें भी हम फोकस कर पाते हैं। तो इसलिए हम इंसानों के पास कोई फार पॉइंट नहीं होती है, केवल नियर पॉइंट होती है, जो कि हो गई ऑन एन एवरेज 25 सेंटीमीटर्स की दूरी पे।
अब आओ एक बार रिकैप कर लेते हैं। हमने देखा कि हमारी आँखें ये अपने फोकल लेंथ को चेंज कर सकती हैं डिपेंडिंग ऑन हम कितने दूर के ऑब्जेक्ट पे फोकस कर रहे हैं। अब इसी स्पेशल पावर को हम एक नया नाम देते हैं, इसे हम कहते हैं पावर ऑफ accommodation. लेकिन देखो इसकी भी एक लिमिट होती है। अगर ऑब्जेक्ट को ज़्यादा ही पास आ जाए तो हमारी आई ये अपने फोकस को और ज़्यादा डिक्रीज नहीं कर पाएगी और इसलिए इस ऑब्जेक्ट को फोकस नहीं कर पाएगी ये रेटिना पे, और ये ऑब्जेक्ट हमें ब्लर्ड दिखने वाला है, धुंधला दिखने वाला है।